हेलो गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं चंद्र सिंह आप सभी का मेरे चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, ये कक्षा आठ के विद्यार्थियों के लिए संस्कृत का प्रथम मूल्यांकन प्रपत्र है जो टेस्ट आपका हो गया है। तो इसमें आपने कितने प्रश्न सही किए हैं, कितने गलत किए हैं, उसकी हम चर्चा करेंगे। अब मैं इस टेस्ट को हल करने वाला हूं। ये टेस्ट एक संस्कृत के अध्यापक के द्वारा हल किया गया है, उन्हीं के आधार पर मैं आपको बता रहा हूं। हो सकता है एक आध प्रश्न गलत हो जाए। तो अपने शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटे का निशान भी दबा दीजिए ताकि ऐसी वीडियो की सूचना आप तक पहुंच जाए। तो शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक, देखो क्या इसमें बीस प्रश्न बीस प्रश्न का ये टेस्ट है और आपका बीस नंबरों का है। प्रत्येक प्रश्न करना आपके लिए अनिवार्य है। प्रश्न नंबर एक देखिए, बिलस्य वाणी न कदापि में श्रुता इति कथा ग्रंथात् गृहीतः अस्ति। बिलस्य वाणी न कदापि में श्रुता, ये जो आपकी कहानी है वो किस ग्रंथ से ली गई है? पंचतंत्रात, कथा शतकात, हितोपदेश काकली। यानी पंचतंत्र से, कथा शतकात, हितोपदेश काकली किससे ली गई है? तो ये ली गई है पंचतंत्र से। तो पहले का उत्तर है ए। प्रश्न नंबर दो, बिलस्य वाणी न इति पाठस्य लेखक अस्ति। बिलस्य वाणी न कदापि में श्रुता, इस पाठ के लेखक कौन है? नारायण पंडित है, विष्णु शर्मा, श्री पदम शास्त्री, हरिदत्त शर्मा। तो बिल्कुल पंचतंत्र से ली गई है। पंचतंत्र के लेखक कौन है? विष्णु शर्मा। तो आपके इस दूसरे प्रश्न का उत्तर हो गया ब, विष्णु शर्मा। प्रश्न नंबर तीन, वेदा कति सन, वेदा कति संति चत्वार त्रय पंच एक है। वेदा कति संति मतलब वेद कितने हैं? तो वेद कितने हैं भाई? वेदा कति संति, वेद कितने हैं? तो चत्वार है यानी चार है वेद। तो तीसरे का उत्तर क्या हो गया आपका? ए हो गया। अब बात करते चौथे प्रश्न की। नद्या अपेयाः भवन्ति निर्झर साध्य, निर्झरमा साध्य, गुणमा साध्य, समुद्रम साध्य, निर्गुण प्राप्त है। यानी नदियां कहाँ जाके मिल जाती हैं? तो आपके प्रश्न चौथे का उत्तर है समुद्रमा साध्य, यानी चार नंबर है, चार नंबर का स है। चार नंबर का क्या है उत्तर आपका? स है। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों अगले प्रश्नों की ओर।
अगले प्रश्न फिर आगे हैं। साहित्य संगीत कला विहीन भवति साक्षात पशु मनुष्य साक्षात प्रभु देवता। यानी साहित्य संगीत और कला के विहीन व्यक्ति किसके समान होता है? तो वो साक्षात पशु के समान होता है। तो पांचवें का उत्तर आपका ए। प्रश्न नंबर छह, लुब्धस्य नश्यति मैत्री विद्या अर्थम यश। तो छठे का उत्तर है आपका ए। ये प्रश्न, ये जो पेपर है वो संस्कृत के अध्यापक के द्वारा हल किया गया। मैं केवल आपको बता रहा हूँ, हो सकता है एक आध प्रश्न गलत हो जाए। और इसको बनाने के लिए वीडियो को बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, इसलिए आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और घंटे का निशान भी दबा दीजिए। प्रश्न नंबर सात, नराधिपस्य इति पदस्य संधि विच्छेद अस्ति। नराधिपति पद का संधि विच्छेद है, नरा प्लस अधिपस्य, नर प्लस आधिपस्य, नर प्लस अधिपस्य, नरा प्लस आधिपस्य। सातवें का आपको संधि विच्छेद बताना है। तो ए प्लस ए आ बना है, आपकी दीर्घ संधि है, तो सातवें का उत्तर है नर प्लस अधिपस्य, यानी स है, नर प्लस अधिपस्य स हो गया सातवें का। प्रश्न नंबर आठ, माधुर्य है जनयति ही मधुमाक्षिका भ्रमराः सजना दुर्जनाः। तो माधुर्य जनयति यानी मधुरता या मधुर, या यूं कह सकते हैं जो आपका शहद है वो कौन पैदा करता है? मधुमाक्षिका यानी मधुमक्खियां। तो आपका आठवें का उत्तर है अ। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नौ की तरफ। प्रश्न नंबर नौ क्या है? भाग्य इति शब्द से समानार्थक शब्द अस्ति। भाग्य इति शब्द से समानार्थक शब्द अस्ति देवताः देवम पौरुषम परिश्रम। तो आपको बताना है कि भाग्य इस शब्द के समान अर्थ वाला कौन सा है? तो देवता देवम पौरुषम परिश्रम से कौन सा? देवम। नौ का ब। प्रश्न नंबर दस, के धन्या संति पत्राः दुर्जनाः अर्थिनः महिरुआ। तो दसवें प्रश्न का उत्तर है आपका महिरुआ द. आगे है प्रश्न नंबर ग्यारह, सिंह से मूर्धिन तिष्ठन्ति मक्षिका सुकः वायसाः खगा। सिंह से मूर्धिन तिष्ठन्ति, तो वो है आपका वायसा, स उत्तर है। प्रश्न नंबर बारह की बात करते हैं। काकोलूकीयम इति भागे कस्मिन् ग्रंथे अस्ति? पंचतंत्रे, हितोपदेशे, कथा संग्रहे, लसलतिका ग्रंथे। काकोलूकीयम ये भाग है वो किस ग्रंथ से लिया गया? पंचतंत्र से या हितोपदेश से या कथा संग्रह से या लसत लतिका ग्रंथ से लिया गया है? तो बारहवें का उत्तर है आपका पंचतंत्र। क्या उत्तर है? पंचतंत्र ए, बारहवें का ए है, काकोलूकियम पंचतंत्र से लिया गया। प्रश्न नंबर तेरह, विलस्य वाणी न कदापि में श्रुतः इति कथाया सिंह से नाम अस्ति। विलस्य वाणी न कदापि में श्रुता, इस कथा के अंदर सिंह का क्या नाम है, शेर का क्या नाम है? खरनखर, नखखर, दधिपुच्छ, दधिकरण।
तेरहवें प्रश्न का उत्तर है आपका खरन खर, यानी शेर का नाम क्या था? सिंह का नाम खरन खर। प्रश्न नंबर चौदह, अत्र तत्र यावत सह इत्यादि शब्दा कथ्यते, ये शब्द क्या कहलाते हैं? अत्र तत्र यावत सह इत्यादि सर्वनाम कहलाते हैं, अव्यय कहलाते हैं, संज्ञा कहलाते हैं या विशेषण कहलाते हैं, ये आपको जानना है। तो बिल्कुल ये सारे के सारे क्या है? अव्यय है। क्या है ये? अव्यय है। तो चौदह नंबर का ब, स तो ते ये सर्वनाम होते हैं, संज्ञा आप जानते ही हैं। इस आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर सोलह की पंद्रह की तरफ। सिंह महती गुहा कदा पश्यति? सिंह महती गुहा कदा पश्यति? सूर्यास्त समय, सूर्योदय समय, रात्रि समय, मध्याह्न समय। कब देखा था सिंह ने गुफा को? सूर्य के समय, सूर्यास्त के समय, सूर्योदय के समय, रात्रि के समय या दोपहर के समय देखा था। तो ये था सूर्यास्त के समय, यानी पंद्रह का उत्तर है ए। प्रश्न नंबर सोलह, क्षुधार्थ कै आसीत? खरनखर, दधिपुच्छ, गुहा, व्याधय, यानी इनमें से कौन शुभ था? तो ये था आपका खरनखर, सिंह ही था, शेर था। तो सोलह का उत्तर क्या है? ए। बात करते हैं प्रश्न नंबर सत्रह, गुहाया स्वामी आसीत, गुफा का स्वामी है खरनखर, दधिपुच्छ, सिंह को अपी न, इनमें से कोई नहीं। तो सत्रह का उत्तर है आपका दधिपुच्छ, गुहा का स्वामी कौन है? दधिपुच्छ। आगे बढ़ते हैं सत्रह नंबर प्रश्न के बाद प्रश्न नंबर अठारह, और अठारह नंबर प्रश्न क्या है? गुहाया दूर के पलायित है, गुहाया दूरम के पलायित है, गज है, सिंह है, श्रृंगाल है, व्याध है। तो अठारह का उत्तर है आपका श्रृंगाल है, स। प्रश्न नंबर उन्नीस, यदि त्वं माम न आह्वयसि तर्हि अहं द्वितीयं बिलं यास्यामि इति अस्मिन् वाक्ये अव्ययं पदा सन्ति। यदि तर्हि, यदि अहं, त्वं मा, मा बिल, अस्मिन् वाक्ये अव्यय पद, आपको इस वाक्य का अव्यय पद जानना है कि इस वाक्य में अव्यय पद कौन कौन सा है। तो एक तो आपका यदि अव्यय पद है और उसके बाद पाँच छः नंबर पर है त्रही, तो आपका ए हो गया उन्नीसवें का ए। अब अंतिम प्रश्न, अंतिम प्रश्न क्या है? बिलस्य वाणी न कदापि में श्रुता इति कथाया श्रृंगालय नाम अस्ति। तो इस कथा में श्रृंगाल का नाम क्या है? तो श्रृंगाल का नाम जो गुफा का मालिक था दधिपुच्छ, यानी दधिपुच्छ है। तो इस प्रकार से आपका ये टेस्ट कंप्लीट हुआ, आप देख सकते हैं और अपने अन्य अध्यापकों से, अन्य साथियों से डिस्कस कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे का निशान भी दबा दीजिए ताकि आपको अगले वीडियो की सूचना मिल जाए। अन्य साथियों के साथ शेयर कर दीजिए। अगले टेस्ट में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।